Uttar Pradesh के मामलों पर पैनी नज़र रखने वाले, चाहे वो समाज एवं देश के किसी भी क्षेत्र के हों, इस समिति के आयोजन पर अपनी दृष्टि गड़ाए हुए थे। अतः मैं मुख्यमंत्री जी और आपकी सरकार को इस बात के लिए बधाई देता हूं कि किसी समिट का आयोजन करना एक बात होता है, लेकिन समिट का सफल आयोजन करना बहुत बड़ी बात होती है। प्रधानमंत्री जी के कुशल नेतृत्व में केंद्रीय वित्त मंत्री श्री अरुण जेटली जी ने देश की अर्थव्यवस्था को जो शक्ति प्रदान की है, उससे सभी राज्यों समेत Uttar Pradesh की भी अर्थव्यवस्था को बहुत मजबूत आधार और निवेश के लिए अच्छा इकोसिस्टम मिला है। अतः इस अवसर पर मैं केंद्रीय वित्त मंत्री जी को भी बधाई देता हूँ। यहाँ के युवा पूरे देश के विभिन्न हिस्सों में अपनी प्रतिभा और मेहनत से देश के निर्माण में अपना योगदान दे रहे हैं। यह राज्य हमारे देश की संस्कृति और राजनीति का एक महत्वपूर्ण केंद्र रहा है। देश के नौ प्रधानमंत्री यहीं से चुनकर के संसद में गए और जिन्होंने लगातार बरसों तक देश को नेतृत्व देते रहे। संयोग से मेरा जन्म और व्यक्तित्व निर्माण भी Uttar Pradesh की पावन धरती पर ही हुआ है। इस चेतना और प्रतिभा का आर्थिक विकास के लिए प्रभावी उपयोग करने का लक्ष्य हम सबके सामने है। इस राज्य की आर्थिक क्षमताओं का समुचित उपयोग करने की ज़रूरत है। Uttar Pradesh के विकास से ही भारत के विकास को पूर्णता मिलेगी। यह समिति Uttar Pradesh के विकास की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है।
सरकारें बदलती हैं, मंत्री और मुख्यमंत्री बदलते हैं, लेकिन हर बदलाव से प्रांत की स्थिति में कोई परिवर्तन आता है यह आवश्यक नहीं होता। और इसलिए जब इतिहास लिखा जाता है, हर नेतृत्व की पहचान इससे याद रहती है कि वो अपने पांव की छाप, अपने फुटप्रिंट्स किस दिशा में छोड़कर गया है। और योगी जी के नेतृत्व में Uttar Pradesh की ये सरकार एक नया इतिहास Uttar Pradesh का लिखने का प्रयास कर रही है।
यहां चर्चा के विषय बदल रहे हैं, सोच में परिवर्तन है, भाषा और शैली में परिवर्तन है। राजनीतिज्ञों के कार्यक्रमों में जिस शब्दावली का प्रयोग होता है, उस शब्दावली में भी अपने आप में परिवर्तन है। ईडियम, लैंग्वेज, थॉट प्रोसेस, इस सब को बदलना और निवेशकों का सम्मेलन करना, निवेशकों के सम्मेलन से किसी भी प्रांत या देश की समाज की आर्थिक स्थिति का पहला परिवर्तन आरंभ होता है।